जय जिनेन्द्र बंधुओं, मैं ravi_jainguruji। आज सोमवार और राहु काल प्रातः साढ़े सात बजे से नौ बजे तक रहेगा। इस बीच में हमें कोई भी नया कार्य आरंभ करने से बचना चाहिए। और अब बात करते हैं आज के राशिफल की। मेष राशि वाले, कारोबार में सुखद लाभ का योग, भूमि वाहन आदि का भी आज अच्छा योग है। क्या करें? सुबह के समय श्री पद्म प्रभु जी का चालीसा अवश्य पढ़ें। वृषभ राशि वाले, भाग्य का सितारा चमक सकता है, अनुकूल है समय। क्या करें? चांदी के गिलास में पानी भरकर रखें, उसी से पानी पिएं। मिथुन राशि वाले, नए काम का सुयोग, पदोन्नति का अवसर मिलेगा। क्या करें? नमो सिद्धाणम की माला तीन बार पढ़ें हल्की आवाज में। कर्क राशि वाले, स्वास्थ्य का ध्यान रखें, मौसम का प्रभाव पड़ सकता है। क्या करें? श्री भक्तांबर जी का पैंतालीसवां काव्य नौ बार पढ़ें। सिंह राशि वाले, परिवार में खुशी का योग बनता हुआ दिखाई देता है, आज मन भी हर्षित रहेगा। क्या करें? ओम ह्रीं श्री शांतिनाथ जिनेन्द्राय नमः की एक माला फेरें। कन्या राशि वाले, कानूनी झगड़े समय रहते सुलझाएं, कानूनी मामलों से आज बचें। क्या करें? श्री भक्तांबर जी का अट्ठारह नंबर का काव्य अट्ठारह बार पढ़ें। तुला राशि वाले, परस्पर मेल मिलाप बढ़ेगा, दोस्तों से भी सहयोग मिलेगा। क्या करें? दोस्तों के परिजनों का सम्मान करें। वृश्चिक राशि वाले, आत्मशक्ति कमजोर ना होने दें, अनुकूल है समय। क्या करें? पाँच मिनट का मौन सुबह और शाम दो बार रखें। धनु राशि वाले, नया कार्य आरंभ कर सकते हैं, भाग्य आपकी प्रतीक्षा कर रहा है। क्या करें? लंबी सांस लेकर नए कार्य की शुरुआत करें। मकर राशि वाले, रोजगार के साधनों में उन्नति का अवसर, लेकिन मन परेशान ना होने दें। क्या करें? नमोकार महामंत्र की एक माला फेरें। कुंभ राशि वाले, प्रॉपर्टी से लाभ हो सकता है, लेकिन आलस्य ना बढ़ने दें। क्या करें? भोजन में काली दाल का इस्तेमाल आज बिल्कुल ना करें।
मीन राशि वाले नवीन कार्यों में रुकावट आ सकती है, लगन के साथ कार्य करें। क्या करें? शाम को श्री चंद्र प्रभु चालीसा हल्की आवाज में तीन बार पढ़ें। राशिफल के पश्चात बंधुओं, अब बात करते हैं आज की सलाह की। आज की सलाह में ध्यान रखें, अगर आपके परिवार में पढ़ने वाले बच्चे हैं तो उनके कमरे के पर्दे व मेजपोश हरे या पीले रंग के रखें। अगर आप ऐसा करते हैं तो निश्चित रूप से इससे उनका मन पढ़ाई में अधिक लगने लगेगा। ध्यान रखें, बच्चों के कमरे के पर्दे व मेजपोश हरे या पीले रंग के होने चाहिए। और अब बात करते हैं आज की मेल की। ये मेल हमें भेजी है सोहन राम जैन जी ने सोहना हरियाणा से। लिखते हैं, गुरुजी चरण स्पर्श, मैं लेडीज गारमेंट्स का व्यापार करता हूँ, मगर व्यापार में तरक्की नज़र नहीं आ रही है। मैं काफ़ी परेशान हूँ, कर्ज भी बढ़ता जा रहा है, मैं क्या करूँ? देखिए सोहन राम जैन जी, आपको बिल्कुल भी परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। आपकी कुंडली के अनुसार आप बहुत अच्छा कार्य कर रहे हैं और आपको इसी कार्य में रहना चाहिए। अभी कुछ समय की बात है, उसके बाद आपकी कुंडली में मालव्य योग बनाकर बैठे हुए शुक्र की महादशा शुरू हो जाएगी जो 20 साल की है, और यह मालव्य योग आपका पिछला सारा कर्ज भी उतरवा देगा और निश्चित रूप से आपको धन धान्य से भरपूर भी कर देगा। बस तब तक आप दो काम करें, ओम ह्रीम श्री पुष्पदंत जिनेन्द्राय नमः की माला रोजाना फेरें और व्यापार के स्थान पर 28वां काव्य 10 बार यंत्र के सामने हल्की आवाज़ में पढ़ें। अगर आप ऐसा करेंगे तो आपका ये आने वाला समय थोड़ा सा आराम से निकल जाएगा और उसके बाद जब शुक्र की दशा आएगी तो वह निश्चित रूप से आपके जीवन में एक बड़ा परिवर्तन ले आएगी। और बंधुओं, इसी के साथ आपकी भी कोई समस्या या जिज्ञासा है तो आप हमें मेल कर सकते हैं। हमारी मेल आईडी लगातार फ्लैश हो रही है। आपका दिन शुभ और मंगलमय हो। इसी मंगलमय भावना के साथ आप सभी को जय जिनेंद्र।